Taarakmehta Ka Ooltah Chashmah में मेहता साहब का बॉस मेहता साहब के घर पहुंच जाता है और कमरे के अंदर जाने लगता है मेहता साहब को देखने के लिए। हेलो गाइस, मेरा नाम है शुभम और आप देख रहे हैं Samagram. बिना किसी देरी के शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो में बने रहे एंड तक। फिर अंजलि भाभी दौड़कर रूम में जाती हैं। फिर हाथी भाई और bhide भी टेंशन में मेहता साहब के रूम में जाते हैं। वहां देखते हैं कि मेहता साहब तो रूम में आराम कर रहे हैं। ये देखकर मेहता साहब का बॉस चौंक जाता है और मेहता साहब को उठाता है। फिर मेहता साहब दर्द में होने की एक्टिंग करते हैं। मेहता साहब को रूम में देखकर हाथी भाई और bhide बहुत खुश हो जाते हैं। मेहता साहब का बॉस मेहता साहब के हालचाल पूछता है, फिर भी मेहता साहब का बॉस डाउट करता है। तो मेहता साहब कहते हैं आपको मेरे पर यकीन नहीं है। फिर बातों बातों में मेहता साहब का बॉस कहता है कि अपना पाँव दिखाओ। फिर घबराते घबराते मेहता साहब पाँव दिखाता है तो उसमें पट्टी की जगह दुपट्टा बंधा हुआ होता है। फिर मेहता साहब का बॉस पूछता है कि मेहते तुम्हारे पाँव में तो पट्टी थी ना, फिर दुपट्टा कैसे? तो मेहता साहब कहते हैं मैंने जल्दी ठीक होने के लिए दुपट्टा बांधा हुआ है। फिर बॉस को याद आता है कि मोच तो दूसरे पाँव में लगी थी और दुपट्टा दूसरे पाँव में बंधा हुआ है। इस सिचुएशन को हाथी भाई संभालते हैं। हाथी भाई बोलते हैं कि वो वीडियो कॉल में ऐसा दिख रहा था, यही वाले पाँव में मोच लगी है मेहता साहब को। फिर जैसे तैसे बॉस मान जाता है और मेहता साहब से मिलकर जाने लगता है। जब वो बाहर आता है तो गोकुलधाम सोसाइटी की और लोगों की खूब तारीफ करता है यहाँ के कि मेहते को सोसाइटी में बहुत अच्छे लोग मिले हैं। फिर मेहता साहब का बॉस अपनी कार में बैठकर चला जाता है। फिर सब मेहता साहब के घर बात कर रहे होते हैं कि कैसे कैसे उन लोगों ने बॉस को रोक कर रखा था। फिर मेहता साहब सबको बताते हैं कि एक रिक्शा वाला आया और उसने मेहता साहब और jethalal को गोकुलधाम तक पहुंचाया। फिर अचानक से फिर से कोई मेहता साहब के घर की बेल बजाता है तो मेहता साहब घबरा कर रूम में चले जाते हैं। सबको लगता है कि कहीं मेहता साहब के पास दोबारा तो नहीं आ गए वापस। तो दरवाजा खोलकर देखते हैं तो उसमें jethalal निकलता है। अब आगे देखा जाएगा कि मेहता साहब के घर सब बढ़िया नाश्ता कर रहे होते हैं और अचानक से फिर बेल बजती है तो सब फिर से टेंशन में आ जाते हैं। मेहता साहब भागते हुए रूम में चले जाते हैं। अब देखना होगा कि कहीं मेहता साहब के बॉस वापस तो नहीं आ गए। गाइस वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको लगातार देखने को मिलती रहे। गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching Samagram.